नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का up on the wheels YouTube channel पर। आज हम बात करेंगे एक ऐसे प्रोडक्ट का जो कि बहुत एसेंशियल हो जाता है किसी भी बाइकर के लिए। हम जब भी कहीं बाहर अपनी बाइक को लेकर जाते हैं तो हमें हमेशा उसे चोरी होने का डर लगा रहता है। आप मानो या ना मानो, आज आज के टाइम में बाइक चोरी बहुत कॉमन हो गया है और कोई भी इसे चोरी करके लेके जा सकता है। हैंडल लॉक पे आप भरोसा नहीं कर सकते, कोई भी चोर इतने एक्सपर्ट हो गए हैं कि अपने पैरों से उसे तोड़ सकते हैं, तो उनके लिए बहुत इजी है। तो आपको एक अलग से एक और लॉक लगाना चाहिए मेरे अनुसार से। अगर आपका लगता है कि आपका लोकेलिटी सेफ़ है तो फिर अलग बात है, लेकिन अगर आप कहीं बाहर घूमने जाते हो, आपकी बाइक कहीं बाहर खड़ी है, तो आपको एक और लॉक लगाना चाहिए। ये है बी ट्विन का चैन लॉक, जिसे मैं decathlon से ख़रीदा था। decathlon में इसकी प्राइस करीब पाँच सौ रुपये के आसपास है। आप decathlon के ऑनलाइन साइट पर जाकर इसे ऑर्डर कर सकते हैं। इसे ख़रीदने से पहले मैं अमेज़ोन से एक चैन लॉक मंगाया था जो कि कमज़ोर भी था और उन्होंने उसके साथ कीज़ नहीं दिया था मुझे, तो मैंने उसे वापस कर दिया। तो इसको यूज़ करना काफ़ी आसान है। इसे आपको लगाने में हार्डली पंद्रह से बीस सेकंड लगेंगे और इसको स्टोर भी करना काफ़ी आसान है। तो इसे बस आपको अपने सॉकर के बगल से अपने रिम से होते हुए लेकर आना है और उसके बाद इसको आपको आगे से पकड़कर खींच लेना है और उसके बाद आप बस इसमें चाबी लगाकर इसे आराम से लॉक कर सकते हो ईज़िली। और मैं आपको बता दूँ Disc lock में और इसमें क्या अंतर है। Disc lock मैं इसलिए नहीं लिया क्योंकि Disc lock बहुत छोटा सा होता है और वो आपके डिस्क को बहुत ज़्यादा हार्म पहुंचा सकता है। आप कभी भूल कर गाड़ी को आगे बढ़ा दिए तो हो सकता है उससे आपका डिस्क डैमेज हो जाए। बस इसमें वो ख़तरा नहीं है क्योंकि ये दिखता है और इससे ज़्यादा आपकी गाड़ी मूव भी नहीं करती, तो आपको उससे पहले पता चल जाएगा। और Disc lock में डिस्क का बेंड होने का ख़तरा बहुत ज़्यादा बना रहता है। और इसे खोलना और लगाना काफ़ी इजी है। आप इसे ऐसा भी नहीं है कि आप स्टोर करने में थोड़ा ज़्यादा दिक्कत हो, आप इसे ईज़िली स्टोर कर सकते हो। जैसे कि मैं अपने Dominar में अपने बैक सीट के पीछे इसे आराम से रख सकता हूँ, ये आ जाता है। इसके बाद एक कपड़ा भी आ जाता है और मेरे सीट में ही और Dominar का टूल किट भी आ जाता है। तो इतना जगह है इसमें कि मैं बिल्कुल इसे ईज़िली स्टोर कर सकूँ, तो उसको लेकर कोई दिक्कत नहीं है स्टोर के लिए। अगर आप चाहें तो इसे आप आसानी से पीछे वाले टायर में भी लगा सकते हो और ये रॉयल एनफील्ड या Dominar किसी भी बाइक में आ जाएगा। कोई भी बाइक हो ये आप इसको बिल्कुल आसानी से लगा सकते हो। पीछे वाले टायर में लगाने के लिए आप सारी गार्ड में लगा लो या कोई बाइक में आपकी कोई और जगह है तो वहाँ लगा सकते हो। ये बिल्कुल आसान है, कहीं भी लग जाता है।
और अगर आप Disc lock ही लेना चाहते हो तो आप Disc lock किसी अच्छे कंपनी का लो। वो तीन सौ चार सौ रुपये में जो अमेज़ोन पे आ रहा है उनका क्वालिटी अच्छा नहीं है, वो ईज़िली ब्रेक हो जाते हैं और आपके डिस्क पैड को भी डैमेज कर सकते हैं। तो आप बेशक कुछ ऐसा लॉक पे जाओ जो आपका डिस्क को डैमेज ना करे। तो ये मुझे एक अच्छा ऑप्शन लगा और ऐसा नहीं है कि इसको कैरी करना मुश्किल है, तो ये मुझे अच्छा लगा। और आप इसको आराम से bullet पे भी लगा सकते हो, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। आप आराम से पीछे भी लगा लो सारी गार्ड से होते हुए, या आगे भी लगा लो, ये कहीं भी लग जाएगा। bullet में लगाने में तो कोई दिक्कत ही नहीं आएगा आपको इसमें।